क्या आपने कभी सोचा है कि जीवन की कठिनाया हमें कितना कुछ सिखा सकती है? कुछ लोग अपनी बुद्धिमत्ता और धेरे से इन कठिनायों का सामना करते हैं और अपनी जिंदगी को नई दिशा देते हैं. आज हम आपको एक ऐसी कहानी सुनाएंगे जो न केवल आपको प्रेरित करेगी, बल्कि यह भी दिखाएगी कि चतुराई और एकता से हर समस्या का समाधान संभव है. आईए इस कहानी की शुरुवात करते हैं. पुरातन भारत के एक छोटे से गाउ का नाम था विद्यानगर. इस गाउ में रहने वाला एक चतुर ब्रामहन जिसका नाम था शुकल. शुकल अपनी बुद्धिमानी और ग्यान के लिए प्रसिद्ध था. वह हमेशा अपने ग्यान का उप्योग करके दूसरों की सहाईता करता था. उसके पास कई शिष्ष थे जो उससे शिक्षा लेने आते थे. एक दिन गाउ में एक व्यापारी आया जिसने सब को बताया कि वह एक अमीर व्यक्ती है और गाउ की सारी संपत्ती खरीदना चाहता है. गाउ वालों में डर फैल गया. उन्होंने शुक्ल के पास जाकर कहा, गुरुजी, यह व्यापारी हमारी संपत्ती हडपना चाहता है. हम क्या करें? शुक्ल ने सोचा और कहा, चिंता मत करो. मैं इस समस्या का समाधान निकालूंगा. शुक्ल ने एक योजना बनाई. उसने गाउवालों से कहा, हम सब मिलकर इस व्यापारी का सामना करेंगे. हमें उसे यह दिखाना होगा कि हम एक जुट हैं. सभी गाउवाले उसकी बात मान गए और योजना के अनुसार काम करने लगे. कुछ दिनों बाद, व्यापारी ने गाउवालों से समपत्ती खरीदने का प्रस्ताव रखा. गाउवाले एक अत्रित हुए और शुक्ल ने कहा, हम सब ने मिलकर तै किया है कि हम हमारी समपत्ती नहीं बेचेंगे. व्यापारी ने देखा कि सभी गाउवाले एक चुठ हैं और डरने लगा. व्यापारी ने शुक्ल से कहा, अगर तुम मेरी बात मानो, तो मैं तुम्हें एक बड़ा लाब दूँगा. शुक्ल ने हनस्ते हुए कहा, हमारे लिए सबसे बड़ा लाब हमारी एकता है. धन से ज्यादा महत्वपूर्ण है हमारी स्वतंत्रता. यह सुनकर व्यापारी ने हार मानली और गाउव छोड़ दिया. गाउवाले शुक्ल की बुद्धिमानी की सराहना करने लगे. कुछ समय बाद गाउव में एक और संकट आया. गाउव में एक भयंकर महामारी फैल गई. गाउवाले फिर से शुक्ल के पास गए और कहा, गुरुजी, अब हम क्या करें? शुक्ल ने कहा, हमें एक जुठ होकर इस महामारी का सामना करना होगा. कि कैसे वे एक दूसरे की मदद कर सकते हैं? उन्होंने मिलकर स्वास्तिकी रक्षा के उपाई किये और एक दूसरे का ध्यान रखा. धीरे-धीरे महामारी पर काबू पाया गया. अब हम आपको एक और कहानी सुनाते हैं, जो शुक्ल के साहस और चतुराई को दर्शाती है. एक दिन एक आदमी जंगल में घूम रहा था और अचानक उसे एक घायल हिरन मिला. हिरन बहुत कमजोर था और मदद की जरूरत थी. आदमी ने हिरन की मदद करने का फैसला किया. उसने हिरन को उठाया और अपने गाव लाया. गाव वालों ने उसे देखकर कहा, यह खतरनाक है. इसे जंगल में छोड़ दो. लेकिन आदमी ने कहा, यह बेगुना है और इसे हमारी मदद की जरूरत है. गाव वाले डर गए और आदमी को समझाने लगे, यह कोई साधारन हिरन नहीं है, यह जंगल का राजा है. लेकिन आदमी ने हिरन की देखभाल की और उसे स्वस्थ करने में मदद की. कुछ समय बाद, हिरन ने अपनी ताकत वापस पाली और जंगल में वापस जाने के लिए तयार हो गया. उसने आदमी का धन्यवाद किया और कहा, जब तुमने मेरी मदद की, तब मैंने तुमसे वादा किया कि मैं तुम्हारी मदद करूँगा. कुछ दिनों बाद, गाउ में एक भयंकर शेर आ गया. गाउवाले डर गए और शेर से बचने के लिए भागने लगे. आदमी ने सोचा कि वह शेर से सामना करेगा. तब ही हिरन ने जंगल से आकर कहा, मैं तुम्हारी मदद करूँगा. हिरन ने शेर को अपने तेज दोड़ने की क्षमता से बहलाया और शेर को जंगल से दूर ले गया. गाउवाले देख रहे थे और आश्चर्यचकित थे. शेर ने हिरन का पीछा किया और उस समय आदमी ने सोचा कि अगर हिरन अपने बलिदान से गाव को बचा सकता है, तो उसे भी साहस दिखाना होगा. आदमी ने शेर के सामने खड़े होकर कहा, तुम्हें हमारी शांती का कोई अधिकार नहीं है. अगर तुम इस गाव में रहोगे, तो तुम्हें हर एक आदमी का सामना करना पड़ेगा. शेर ने उसे देख कर सोचा और फिर वह गाव छोड़कर चला गया. यह कहानी हमें यह सिखाती है कि चतुराई साहस और एकता से किसी भी मुश्किल का सामना किया जा सकता है. हमें हमेशा एक दूसरे का सहारा बनना चाहिए. कठिनाया हमें सिखाती हैं कि जीवन में हमें साहस और धेरे से आगे बढ़ना चाहिए. इसलिए आगे बढ़िए अपने जीवन में साहस और एकता का परिचे दीजिए क्योंकि यही है सफलता की कुझी